श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। आज पाँचवें दिन की कथा वेत्रवती शिव महापुराण जो विदिशा मध्य प्रदेश में चल रही है, जिसका समय एक बजे से चार बजे तक रहेगा। ये कथा तीस जून से छः जुलाई तक विदिशा मध्य प्रदेश में चलेगी। आज पंडित प्रदीप मिश्रा ने सात महत्वपूर्ण जानकारी दी है, तीन पत्र पढ़े गए हैं और चार महा उपाय बताए हैं। पहली जानकारी देते हुए पंडित प्रदीप मिश्रा ने बताया है कि भगवान के मंदिर में एक लोटा जल चढ़ माली और मालिनी दोनों का एक नियम बहुत प्रबल था। दोनों पुष्प की माला बेचते तो पुष्प के साथ बेलपत्र और थोड़े से पुष्प शिव मंदिर जाने वाले भक्त को अवश्य देते थे। तीसरा, तीसरी जानकारी देते हुए पंडित प्रदीप मिश्रा ने बताया, भगवान की पूजा में और नारी मांग भर रही हो या सोलह श्रृंगार कर रही है तब नारी की आंखों से आंसू नहीं आना चाहिए। चौथी जानकारी देते हुए पंडित प्रदीप मिश्रा ने बताया, बेलपत्र और दो लोटे जल का उपाय श्रावण के महीने में भार बढ़ जाता है, इसलिए शिव को श्रावण के महीने में दो लोटा जल और दो बेलपत्र समर्पित किए जाते हैं। पांचवी जानकारी देते हुए पंडित प्रदीप मिश्रा ने बताया कि शिवरात्रि और श्रावण सोमवार दो व्रतों का स्मरण हमेशा अपने जीवन में रखना चाहिए। छठवीं जानकारी देते हुए बताया है कि शिव जी को जो भी वस्तुएं समर्पित की जाती है सब झूठी ही होती है, समर्पित की जाती है। दूसरे के अवगुण को हमेशा चिल्लाकर नहीं कहना चाहिए। सातवीं जानकारी देते हुए बताया है कि बेटा बेटा बेटी से निवेदन है कि कितनी भी बड़ी कोचिंग जाओ पर मेहनत खूब करो। मेहनत के साथ साथ उन्नति की सीढ़ी पे तभी पहुंच सकते हैं जब आप बहुत मेहनत करें। सातवीं जानकारी देते हुए बताया कि पशुपति व्रत कैसे धारण करें। आज पंडित प्रदीप मिश्र ने चार महा उपाय बताए हैं। गले में गांठ का उपाय बताया है, जिससे रुद्राक्ष के जल और कंकड़ संकर का उपाय बताया है। दूसरा, एक लोटे जल का उपाय बताया है। तीसरा, पशुपति व्रत का उपाय बताया है। चौथा, नौ पंद्रह वाला आंवले के उपाय बताए गए हैं। आज पंडित प्रदीप मिश्रा ने आज महीने की मासिक शिवरात्रि है। विदिशा वालों का सौभाग्य है, जहाँ प्रेम जहाँ स्नेह होता है, कहीं ना कहीं महादेव हमें खींचकर लाते बाहर निकाल ही लेते हैं। शादी की पत्रिका बहुत सारी आती है पर जाते वहाँ हैं जहाँ ज़्यादा प्रेम होता है। भगवान के मंदिर में एक लोटा जल लेकर जाएं जिससे हमारा लगाव होता है। दिल से महादेव महादेव आपके घर आते जरूर हैं। आपका और हमारा प्रेम परमात्मा से होगा और परमात्मा हमें खींचकर बाहर ही ले आते हैं। दूसरी जानकारी देते हुए बताया कि माली का माली और मालिनी दोनों पति पत्नी का पुष्प का श्रृंगार बनाते और पुष्प का श्रृंगार बनाकर बेच बेचा करते। जो दोनों पति पत्नी का नियम बहुत प्रबल था। जो पुष्प लेकर शिवालय जा रहा है और पुण्य पुष्प लेने आ रहा है, माली और मालन भोलेनाथ जी को समर्पित करने के लिए बेलपत्र और पुष्प देते थे, उनका नियम था।
आज पंडित प्रदीप मिश्रा ने एक उपाय बताया है कि आप जल चढ़ाने नहीं जा सकते, आप नज़दीक में भाई बहन जल चढ़ाकर आ रहे हैं तो मात्र कलश का दर्शन कर ले तो उसका पुण्य फल प्राप्त होता है। माली और मालन का नियम, थोड़ा सा पुष्प और बेलपत्र वो शिव भक्त को देते थे। माली मालन और शिव को चढ़ा देते थे। एक विश्वास, एक भरोसा, माली और मालन दोनों शिव की भक्ति कर रहे थे। इनकी कोई संतान नहीं थी। माता पार्वती की सहेली का नाम था मालिनी। माली के घर में औलाद नहीं थी। इनके घर में औलाद का सुख नहीं था। तेरी आंख में आंसू भरा है। भगवान को श्रृंगार करते हुए, पूजा करते समय, सोलह श्रृंगार करते समय, उस समय नारी श्रृंगार कर रही हो तो आंसू नहीं होना चाहिए। पूजा पाठ कर रहे हो तो आंखों में जल नहीं होना चाहिए। पुष्प का श्रृंगार करते रोने लगी। माली ने मालन से कहा, रोना नहीं है, तू एक काम कर, बेलपत्र और दो लोटा जल लेकर शिव के मंदिर लेकर जाना। श्रावण के महीने में दिखावा करके दिख, करके नहीं जाना चाहिए। इसके घर जाना और महादेव के ऐसे रिझा लेने कि महादेव बाबा तुम्हारे दुख को हर ले। कोई कहते हैं कि गुरुजी श्रावण के महीने में दो लोटा जल, आपकी भक्ति को श्रावण के महीने में दोगुना करना चाहिए। शिव महापुराण शिव महापुराण की कथा कह रही है कि बाबा तक एक लोटा जल चढ़ा रहे हो, श्रावण के महीने में दो लोटा जल आपकी भक्ति को बढ़ाना और आपकी बल को प्रबल करना है। भक्ति को दो लोटा जल और दो बेलपत्र लेकर जाओ। शिव की चढ़ी बेलपत्र, अगर बेलपत्र नहीं है तो शिव की चढ़ी हुई बेलपत्र ले सकते हैं। ती अगर वो भी नहीं है तो तीन उंगली का स्पर्श कर दो, शिव सुन ही लेता है। हमारा शास्त्र कहता है शिव शिवलिंग स्पर्श कर सकते हैं, भगवान को चढ़ा जल स्नान कर सकते हैं, स्पर्श कर सकते हैं। तो तुलसी के पौधे में अगर भगवान को जब स्नान कराया जाता है तो वो जल को हम तुलसी में डालते हैं। दो लोटा जल और दो बेलपत्र लेकर शिव मंदिर पहुंचे। मालन दो लोटे जल और मन, दो बेलपत्र लेकर शिव के मंदिर में प्रतिदिन जाने लगी। एक दिन बेलपत्र मालन के पास बेलपत्र नहीं थी। सावन का महीने में दो बातों का स्मरण करके रखना चाहिए कि पहला सावन का सोमवार और दूसरा शिवरात्रि का व्रत करें। ये दोनों व्रत मनुष्य कर लेता है, उसे वर्ष भर का पुण्य प्राप्त होता है। श्रावण सोमवार और शिवरात्रि का ये दो व्रत करना चाहिए। सावन के महीने में दो गुणों का दो गुना फल प्राप्त होता है। अब मालन के पास बेलपत्र नहीं थी, वे बेलपत्र के पेड़ के नीचे चली गई। वहां देखा तो कुछ मिष्ठान पड़ा था। मिष्ठान लेकर वे महादेव के मंदिर चली गई और मिष्ठान भगवान को समर्पित कर दिया और एक दो लोटा जल समर्पित कर दिया और भगवान से प्रार्थना करने लगी कि ये प्रसाद आपको खाना ही पड़ेगा।
हाथ में जल और प्रसाद शिव के पास रख दिया और बेलपत्र के पेड़ के नीचे प्रसाद मिलना आपके पास लाकर रख दिया। पड़ोसी के घर का पुष्प नहीं तोड़ना चाहिए। सच्चे भक्त की की वाणी से शंकर को शंकर को रिझा सकते हैं। हमारा नहीं, सत्य बोलो। भगवान शिव को सब वस्तु झूठी होने के बाद भी चढ़ रही है। ये शिव जी की भक्ति है। झूठे वस्तु को भी स्वीकार भगवान कर लेता है। तो आपको अवगुण भोलेनाथ के सामने गिनाए। अब अपना गुण कभी मंदिर में नहीं बताओ और परमात्मा के लिए कर किया गया भजन भी नहीं बताना चाहिए। गुण दूसरे के अवगुण किसी को मत बताओ, अपने चिल्लाकर अवगुण को बताना नहीं चाहिए। अवगुण बता रहे हैं मालिनी और मालन पहुँच गए। प्रसाद बेलपत्री के पेड़ के नीचे मिल जाए। माली ने देखा कि शिव से कह रही है, खाओ, जब तक खाओगे नहीं जब तक मैं जाऊँगी नहीं। तब मालन भूख लग रही थी, भूखे होते हुए भी उनने शिव को प्रसाद चढ़ाया। मालन मालन को भूख लग रही थी और भूखे होते हुए भी अपना प्रसाद भगवान शिव को चढ़ाया और प्रसाद पाने के लिए भगवान शिव से प्रार्थना करने लगी। प्रसाद खाकर सुख पाती हैं। एक बेटी का जन्म लेती लेती हैं। पूर्व के समय का ज्ञान वो शिव पार्वती का पूजन करने लगी। मालिनी पार्वती माँ से मांगती हैं कि मुझे पार्वती हाथी का मुख लगा दो। पार्वती ने हाथी का मुख लगा दिया। गणेश भगवान को मालिनी अपनी गोद में खिलाती हैं। एक लोटा जल से शिव को रिझा सकते हैं। मन साफ रखना चाहिए। भोलेनाथ कहते हैं, पाप इन हाथों से हुआ है तो प्रायश्चित भी इन्हीं हाथों को करना पड़ेगा। हाथों से अगर मुख से पाप हुआ है तो हमें प्रायश्चित मुख से करना पड़ेगा। उन्नति की सीढ़ी में चढ़ते हैं तो मेहनत स्वयं करते हैं। लाखों कोचिंग पढ़ाने वाले होंगे, पर अपनी मेहनत करोगे तभी आप सफलता प्राप्त करोगे, तब ही आप लोग आगे बढ़ सकते हैं। बच्चों से कहो कि कोचिंग में ज़रूर जाएँ, लेकिन मेहनत करें, लगन से पढ़ाई करें। अपनी लगन से पढ़ाई करेंगे तो आप उन्नति की सीढ़ी पर पहुँच सकते हैं। आज पंडित प्रदीप मिश्रा ने पशुपति व्रत के बारे में जानकारी दी है। इसका वीडियो मैं एक अलग से बनाऊँगी और इसकी जानकारी दूँगी। आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हर हर महादेव।